नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Fantasy loss cover के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। भारत वर्सेज पाकिस्तान के बीच में Asia Cup का तीसरा मुकाबला, धमाकेदार मुकाबला होने वाला है। और इस मैच के अंदर सबसे ज़रूरी बात यह है कि अगर हम dream11 के ऊपर टीम बना रहे हैं तो हमें जब भारत पाकिस्तान का आमना सामना हुआ है तो किस खिलाड़ी ने कैसी परफॉर्मेंस की है पाकिस्तान के सामने, या पाकिस्तान के किस खिलाड़ी ने भारतीय खिलाड़ियों के सामने परफॉर्मेंस की है, वो रिकॉर्ड जानना बहुत ज़रूरी है स्पेशली इस मैच के अंदर। और ये रिकॉर्ड ही मैं इस वीडियो के अंदर लेकर आया हूँ। सबसे पहले जितने भी सदस्य इस वीडियो को देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करने में बिल्कुल कंजूसी मत कीजिएगा। इस वीडियो के अंदर आपको क्या कुछ मिलने वाला है, स्पेशली ग्रैंड लीग की हम टीम बनाकर देखेंगे, रैंक वन टीम बनाकर देखेंगे और ग्रैंड लीग के ट्रंप खिलाड़ी इस वीडियो के अंदर जानेंगे, pitch report क्या रहने वाली है, स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के फिक्स खिलाड़ी जानेंगे, उसके बाद फुल स्टेट्स जानेंगे, फिर ग्रैंड लीग में कौन से खिलाड़ी बेस्ट कैप्टन और वाइस कैप्टन की भूमिका निभाएंगे वो भी हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे। और साथ ही आपके लिए पूरे एक लाख रुपए का इस मैच के अंदर फ्री गिव वे है। ठीक है दोस्तों, तो इस मैच के अंदर क्या विराट कोहली को अपनी टीम के अंदर रखना चाहिए या फिर रोहित शर्मा पाकिस्तान के खिलाफ किस तरह की बल्लेबाजी आपको करके दे सकता है, और विराट कोहली मान लीजिए भारत पहले बल्लेबाजी करता है तो क्या विराट कोहली को एज ए कैप्टन या वाइस कैप्टन ट्राई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान इन दोनों में से कौन सा खिलाड़ी इस मैच के अंदर आपको अच्छी पारी खेल कर देगा, ए टू जेड जानकारी। स्पेशली कहते हैं कि dream11 की स्पेशल प्रेडिक्शन वो यही वीडियो है, क्योंकि dream11 की जब हम टीम बनाते हैं तो हमें क्रिकेट के पॉइंट ऑफ व्यू से टीम नहीं बनानी होती है, हमें फैंटेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से टीम बनानी होती है। तो हम इस वीडियो के अंदर प्रेडिक्शन भी फैंटेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से ही करेंगे, जिसकी वजह से हम ग्रैंड लीग जीत सकें। और इस मैच के अंदर ग्रैंड लीग का प्राइस जो है वो पूरे दो करोड़ रुपए का है। ठीक है, आपको दो करोड़ रुपए जिताने में आपकी पूरी मदद करने वाली है ये वीडियो। तो एक बार जितने भी सदस्य इस वीडियो को देख रहे हैं, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करने की मेहनत नहीं कर सकते तो जो ग्रैंड लीग जीतने में मेहनत लगेगी वो मेहनत फिर आप कैसे करेंगे। तो इसलिए कहता हूँ कि सब्सक्राइब में कंजूसी मत करना, बाकी आपको जिताने की जिम्मेदारी मेरी रहेगी। तो ज़्यादा वक्त नहीं लेते हुए सबसे पहले हम बात करते हैं इस मैच के अंदर गिव वे की। और इस गिव वे के अंदर प्रत्येक सदस्य को पार्टिसिपेट ज़रूर करना है, क्योंकि यहाँ पर जीरो एंट्री है और एक लाख रुपए का फ्री गिव वे है। ये आप देखिएगा, एक लाख रुपए का गिव वे है। दो सितंबर को तीन बजे ये मैच शुरू हो जाएगा और ये गिव वे जो है बहुत जल्दी फुल हो जाएगा। तो इसके अंदर आपको ऐसा नहीं करना है कि चलिए मैच लाइनअप आने के बाद में ज्वाइन करेंगे या चलिए थोड़ी देर के बाद में ज्वाइन करेंगे, ये गलती मत कीजिएगा। इस वीडियो के तुरंत बाद सबसे पहला काम आपका कौन सा है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ पर VISION11 का लिंक दिया हुआ है, उस लिंक के ऊपर क्लिक करके आपको डाउनलोड करना है VISION11। डाउनलोड करने के बाद में आपको रेफरल कोड डालना है real F L C, real F L C referral code आपको डालकर अपना अकाउंट बनाना है, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जिससे आपको पाँच सौ रुपये का वेलकम बोनस मिलेगा और फर्स्ट टाइम डिपॉजिट पर आपको हंड्रेड परसेंट बोनस मिलेगा। ठीक है दोस्तों, आपको अकाउंट बनाते ही पाँच सौ रुपये फ्री में मिल जाएंगे और एक लाख रुपए का जो फ्री गिव वे है इसके अंदर आपको अपनी टीम बनाकर लगा देनी है। ये आप यहाँ पर देखेंगे पाकिस्तान और भारत का ये मैच है, एक लाख रुपए का फ्री गिव वे है, जीरो एंट्री है इसकी यहाँ पर। और स्मॉल लीग के लिए भी दी बेस्ट एप्लीकेशन है VISION11। प्रत्येक सदस्य सबसे पहले VISION11 को डाउनलोड कीजिए, पहला काम आपका यही है। और जिनको ये लगता है कि ये तो VISION11 को प्रमोट कर रहा है, इसमें हमारा कोई फ़ायदा नहीं है, तो ऐसे सदस्य इस एप्लीकेशन को डाउनलोड मत कीजिएगा। लेकिन जो लॉस में है, प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, जो ग्रैंड लीग तक जीतना चाहते हैं, तो आपके मोबाइल में VISION11 होना बहुत ज़रूरी है। सभी डाउनलोड कर लीजिएगा। अब अगर हम बात करें कि मान लीजिए कि आपको टीम नहीं बनानी आती है, आप लॉस में हैं, आप प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, तो एक काम कर सकते हैं, आप हमारे Telegram चैनल के ऊपर जुड़ सकते हैं। हमारे Telegram चैनल पर जुड़ने के लिए लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उस लिंक के ऊपर क्लिक करके डायरेक्ट आपको हमारे Telegram चैनल के ऊपर ज्वाइन होना है। मैं आपको बता दूं कि आप जब हमारे Telegram चैनल पर जुड़ेंगे तो स्पेशली इस मैच के अंदर लाइनअप आने के बाद में आपको ट्रंप खिलाड़ी भी हम अपने Telegram चैनल पर देंगे। ट्रंप खिलाड़ी वे होते हैं जो स्पेशल ग्रैंड लीग जिताते हैं, जिनका सिलेक्शन दस, बीस या तीस परसेंट होता है। वे खिलाड़ी ट्रंप प्लेयर की भूमिका निभाते हैं और वही आपको ग्रैंड लीग जिताते हैं। तो Telegram चैनल पर जरूर जुड़ जाना अगर आपको ग्रैंड लीग वाली ट्रंप खिलाड़ी चाहिए तो। ठीक है दोस्तों, आपको इस मैच से पहले पहले तीन काम करने हैं। पहला, इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है। दूसरा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उस लिंक पर क्लिक करके VISION11 डाउनलोड करना है, रेफरल कोड REALFLC डालकर अपना अकाउंट बनाना है। और तीसरा काम आपको करना है कि Telegram चैनल पर ज्वाइन होना है, उसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ऐसा ना हो कि आप Telegram पर गए, वहां पर सर्च किया Fantasy loss cover और किसी भी चैनल पर आप ज्वाइन हो गए। हमारे नाम से बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं, किसी को पैसे मत दीजिएगा। ओरिजिनल चैनल के ऊपर जुड़ने का एक ही रास्ता है और वो है कि जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसके ऊपर क्लिक करके ही आपको हमारे Telegram चैनल के ऊपर ज्वाइन होना है। अगर हम यहाँ शुरुआत करें पिच कंडीशन की, कि पिच इस मैच के अंदर कैसी रहने वाली है, तो मैं आपको बता दूं कि स्पिनर को काफ़ी मदद मिलने वाली है इस पिच के ऊपर। ठीक है, एवरेज स्कोर की अगर मैं बात करूं 256 रहने वाला है, हाईएस्ट स्कोर यहां पर तीन रन रहा है, सबसे कम स्कोर 70 रन है। टोटल यहां पर 32 ओडीआई के मुकाबले हुए हैं। पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 14 जीते हैं और सेकंड इनिंग में 18 मैच जीते हैं। यहाँ पर 200 से कम 6 बार बने हैं, 200 से 49 7 बार बने हैं और 250 से 229 सॉरी 299 10 बार बने हैं और 300 प्लस यहाँ पर 9 बार बने हैं। यानी कि इस मैच के अंदर भी आपको 300 प्लस का आंकड़ा जो है देखने को मिल सकता है। ये आप देख सकते हैं रिसेंटली मुकाबला अफ़गानिस्तान और श्रीलंका का मुकाबला हुआ था। अफ़गानिस्तान ने 313 रन बनाए थे और पीछा करते हुए श्रीलंका ने 314 रन बना दिए थे 6 विकेट खोकर। इसमें आप देखिए स्पिनर को पहली इनिंग में 3 विकेट मिले और दूसरी इनिंग में 6 विकेट मिले थे। ठीक है, दूसरा मैच अफगानिस्तान श्रीलंका का हुआ था, उसमें भी पेसर को दोनों पारियों में 10 विकेट मिले, स्पिनर को 6 विकेट मिले। उसके बाद इंडिया वुमेन और श्रीलंका वुमेन में 12 विकेट स्पिनर को मिले थे और 7 विकेट पेसर को मिले थे। श्रीलंका ऑस्ट्रेलिया का जो मैच हुआ था, पेसर को नाइन विक, नौ विकेट मिले थे और स्पिनर को भी 9 विकेट मिले थे। तो स्पिनर को यहाँ पर ज़्यादा सफलता मिलने की उम्मीद है। हेड टू हेड रिकॉर्ड की अगर हम बात करें तो भारत पाकिस्तान का आमना सामना अब तक 5 मैचों में हुआ है, जिसमें से भारत ने 4 मैच जीते हैं और पाकिस्तान ने सिर्फ एक मैच भारत के सामने जीता है। पाकिस्तान की प्लेइंग 11 की अगर हम बात करें तो ये पाकिस्तान की प्लेइंग 11 रहने वाली है और प्लेइंग 11 के ऊपर आपको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लाइनअप आने के बाद में प्लेइंग 11 आपको dream11 खुद देने वाला है। फ़खर जमान और इमामुल हक ये दोनों सलामी बल्लेबाज रहेंगे पाकिस्तान की तरफ से। बाबर आजम कप्तान हैं और मोहम्मद रिजवान जो है इनके विकेट कीपर है। इफ्तिखार अहमद जो कि मैंने आपको बताया था पिछले मैच के अंदर एज ए ट्रम्प प्लेयर की भूमिका निभाएगा और एज ए ट्रम्प प्लेयर की भूमिका इस खिलाड़ी ने निभाई भी थी। इस मैच के अंदर भी कौन से खिलाड़ी ट्रम्प प्लेयर की भूमिका निभाएंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। ये आप यहाँ पर रिसेंटली परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं खिलाड़ियों की। फ़खर जमान लास्ट मैच में 14, 27, 30, 2, 33, 14, 19 और 180, यानी कि पिछले छः से सात या आठ मैचों में सिर्फ एक मैच के अंदर अच्छी पारी आई है। हेड टू हेड इसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। वेन्यू की अगर हम बात करें 3 मैच तिरसठ रन 21 का एवरेज है। ओडीआई के अंदर 74 मैच है और 3221 रन है, 40 का एवरेज है ओडीआई मैचों के अंदर। वहीं पर इमामुल हक की अगर मैं बात करूं तो 50 का एवरेज है ओडीआई मैचों के अंदर। हालांकि पिछली कुछ 7 से 8 पारियों के अंदर दो सॉरी चार अच्छी पारियां भी आई है। और एवरेज की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर 50.68 का एवरेज रहा है और वेन्यू की अगर हम बात करें, तीन मैचों में एक सौ निन्यानवे रन है और छियासठ दशमलव तीन तीन का एवरेज है इमामुल हक का। तो फ़खर जमान से कहीं ना कहीं बेहतर आपके लिए इमामुल हक साबित हो सकते हैं। सलामी बल्लेबाज हम दोनों नहीं रख सकते अपनी टीम के अंदर, इसलिए हमें इमामुल हक के साथ इस मैच के अंदर जाना चाहिए, फ़खर जमान को ड्रॉप करना चाहिए। बाबर आजम की अगर हम बात करें तो ये रिसेंटली परफॉर्मेंस है और बाबर आजम की हर एक पारी बाकमाल पारी रहती है। वेन्यू की अगर हम बात करें, तीन मैच एक सौ इक्यासी रन है, साठ दशमलव तीन तीन का एवरेज है। और ओडीआई की बात करें, एक सौ चार मैचों में पाँच हज़ार तीन सौ तिरपन रन है, साठ का एवरेज है। तो एवरेज काफ़ी अच्छा है। उसके बाद में मोहम्मद रिजवान है, जो कि रिजवान भी काफ़ी अच्छा विकेट कीपर बल्लेबाज है। वेन्यू की बात करें, तीन मैच है, पिचासी रन है और एवरेज अट्ठाईस दशमलव तीन तीन का एवरेज है। तो यहाँ पर एवरेज काफ़ी डाउन है और ओडीआई के अंदर रिजवान का जो एवरेज है वो वाकई ही बहुत कम रहता है। इकसठ मैचों में पंद्रह सौ बयालीस रन है और पैंतीस का एवरेज है, मात्र पैंतीस का एवरेज है। तो क्या मोहम्मद रिजवान को अपनी टीम के अंदर रखना चाहिए या फिर अपनी टीम से ड्रॉप करना चाहिए, वो हम आगे बात करेंगे। इफ्तिखार अहमद की अगर मैं बात करूँ तो वेन्यू अब तक इनका है नहीं और रिसेंटली परफॉर्मेंस की बात करें तो एक सौ नौ रन है, फिर सत्रह रन है, फिर तीस रन है, फिर नाइन्टी फोर पर नोट आउट है और फिर अट्ठाईस रन है। ओडीआई अब तक पंद्रह मैच खेले हैं, चार सौ दो रन है, प्लस आठ विकेट है और एक सौ नौ हाईएस्ट है इनका, ठीक है। उसके बाद में एमडी नवाज़ की अगर मैं बात करूं तो एक विकेट है, फिर तीस रन दो विकेट है, ग्यारह रन नोट आउट है, जीरो विकेट है, आठ रन जीरो विकेट है और एक विकेट है। वेन्यू की अगर हम बात करें तो तीन मैचों के अंदर उन्नीस रन और सात विकेट है। और ओडीआई की बात करें तो तीस मैचों के अंदर तीन सौ तेरह रन और चालीस विकेट है, तिरपन हाईएस्ट स्कोर रहा है इस खिलाड़ी का। उसके बाद में नया खिलाड़ी अगर मैं बात करूं तो सलमान है, ऑलराउंडर है पाकिस्तान की तरफ से। रिसेंटली परफॉर्मेंस की बात करें, पाँच है, अड़तीस पर नोट आउट है, प्लस एक विकेट है, चौदह रन है, सात रन है। और ओडीआई पंद्रह मैच है, चार सौ एक रन है, प्लस चार विकेट है। शादाब खान जो कि बहुत बाकमाल ऑलराउंडर साबित रहे होने वाला है और पिछले मैच में भी मैंने आपको बताया था कि एज ए कैप्टन की पारी ये आपको खेलकर देने वाला है और हमारी टीम में एज ए कैप्टन था जब नेपाल के खिलाफ मैच हुआ था तो, और हमने सभी जो कॉन्टेस्ट हैं वो अल्ट्रा क्लीन स्वीप किए थे। रिसेंटली मैचों की अगर हम बात करें, चार विकेट है, तीन विकेट है, अड़तालीस रन है, उनचालीस रन है और दो विकेट है, एक विकेट है। तीन मैचों के अंदर एक सौ चौदह रन है, प्लस सात विकेट है। और ओडीआई की बात करें तो साठ मैचों के अंदर सात सौ पच्चीस रन है, इक्यासी विकेट है और छियासी जो है हाईएस्ट है। और उसके बाद में शाहीन शाह अफरीदी गेंदबाज जो कि तगड़ा गेंदबाज है पाकिस्तान की तरफ से और 40 मैचों के अंदर 78 विकेट है और 5.42 का इनका इकोनॉमी है। और उसके बाद में हैरिस रऊफ है जिनका दो मैचों के अंदर वेन्यू की बात करें चार विकेट है, सात दशमलव एक तीन का इनका इकोनॉमी है। और शाहीन अफरीदी का इकोनॉमी वेन्यू के अंदर दो मैच तीन विकेट है, पाँच दशमलव एक चार का है। ओडीआई की बात करें तो हैरिस रऊफ 25 मैच है, छियालीस विकेट है और पाँच दशमलव सात तीन का इनका एवरेज है। नसीम शाह जो कि नया पाकिस्तानी गेंदबाज है और 11 ओडीआई मैच है, 26 विकेट है, चार दशमलव पाँच सात का इस खिलाड़ी का इकोनॉमी है। प्रत्येक ओडीआई मैच के अंदर एक दो एक दो विकेट निकाल कर देने की क्षमता ये रखता है। उसके बाद में भारत की प्लेइंग इलेवन की अगर हम बात करें तो ये प्लेइंग इलेवन रहने वाली है भारत की। रोहित शर्मा है, शुभमन गिल है, विराट कोहली है, श्रेयस अय्यर है, ईशांत किशन है, हार्दिक पांड्या है, रविंद्र जडेजा है, अक्षर पटेल है, कुलदीप यादव है, जसप्रीत बुमराह है और मोहम्मद सिराज है। इनमें से हमें ट्रंप खिलाड़ी निकालने बहुत ज़रूरी है भारत की तरफ से। भारत की तरफ से कौन से खिलाड़ी ट्रंप प्लेयर की भूमिका आपको निभा कर देने वाले हैं वो चलिए हम यहाँ से जानने की कोशिश करते हैं और भारतीय खिलाड़ियों के जो हेड टू हेड रिकॉर्ड हैं वो भी हम जानेंगे। लेकिन आपको फिर से बता दूं कि आपके लिए पूरे एक लाख रुपए का गिव वे है और इस गिव वे के अंदर आपको ज़रूर पार्टिसिपेट करना है। इस गिव वे के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करके VISION11 को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद में आपको रेफरल कोड REALFLC डालकर अपना अकाउंट जो है वो बना लेना है, जिससे आपको पाँच सौ रुपये का वेलकम बोनस मिलेगा। ये वीडियो जो भी सदस्य देख रहा है उस प्रत्येक सदस्य को इस गिव वे के अंदर पार्टिसिपेट ज़रूर करना है। इसे इग्नोर मत कीजिएगा अगर आप ग्रैंड लीग जीतना चाहते हैं, अगर आप पैसे कमाना चाहते हैं तो। और स्मॉल लीग की जहां तक बात है तो स्मॉल लीग की आपको बनी बनाई हुई टीम हमारे Telegram चैनल के ऊपर मिल जाएगी। Telegram चैनल पर जुड़ने के लिए लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उस लिंक पर क्लिक करके डायरेक्ट आप हमारे Telegram चैनल के ऊपर जुड़ जाइएगा। स्मॉल लीग हमें सिर्फ और सिर्फ VISION11 के ऊपर खेलना है, क्योंकि एक तो यहाँ पर आर्टिफिशियल कॉन्टेस्ट नहीं बनते, दूसरा यहाँ पर एंट्री बहुत कम है, जेन्युइन सदस्य खेलते हैं और ट्रस्टेड एप्लीकेशन है। और इस एप्लीकेशन की स्मॉल लीग की टीम बनी बनाई हुई विद कैप्टन वाइस कैप्टन आपको हमारे Telegram चैनल के ऊपर मिलेगी। सेम टीम को कॉपी करके और आपको VISION11 की स्मॉल लीग के अंदर लगा देना है। जीत की पक्की पक्की गारंटी रहेगी, बस आपके मोबाइल में VISION11 होना चाहिए, ठीक है। और अगर आपको अपना पैसा बर्बाद करना है तो फिर चाहे आप VISION11 को डाउनलोड मत कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। अब चलिए भारत के हम पहले हम बात कर रहे थे ट्रंप खिलाड़ियों की, लेकिन ट्रंप खिलाड़ियों से पहले भारत की खिलाड़ियों के हेड टू हेड रिकॉर्ड जान लेते हैं एक बार। रोहित शर्मा है, हालांकि रिसेंटली परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं है हेड टू हेड में, यानी कि पाकिस्तान के खिलाफ पाँच मैच खेले हैं, तीन सौ चौरानवे रन हैं अठानवे दशमलव पाँच का एवरेज है। ये खिलाड़ी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है। उसके बाद ये शुभमन गिल है, रिसेंटली परफॉर्मेंस 85, 34, 7, 37, 0, 20, 112 और ओडीआई सताईस मैच खेले हैं, चौदह सौ सैंतीस रन है, बासठ दशमलव अड़तालीस का एवरेज है। और ओडीआई के अंदर रोहित शर्मा का दो सौ चौवालीस मैच खेले हैं, नौ हज़ार आठ सौ सैंतीस रन है और अड़तालीस दशमलव सात जीरो का एवरेज है रोहित शर्मा का। विराट कोहली की बात करें तो पाकिस्तान के खिलाफ तीन मैच खेले हैं, एक सौ तिरसठ रन बनाए हैं, इक्यासी का एवरेज है। वेन्यू की बात करें दो मैच है, सात रन है, तीन दशमलव पाँच का एवरेज है। ओडीआई की बात करें दो सौ पचहत्तर मैचों के अंदर बारह हज़ार आठ सौ अठानवे रन है और fifty seven point three two का एवरेज है। श्रेयस अय्यर की बात करें तो रिसेंटली परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं है, अड़तीस रन, अट्ठाईस रन, अट्ठाईस रन, तीन रन, बयासी रन और चौबीस रन। ओडीआई टोटल बयालीस मैच है, सोलह सौ इकतीस रन और छियालीस का एवरेज है। ईशान किशन की अगर मैं बात करूं, भारतीय विकेट कीपर बल्लेबाज, सताईस रन, छः रन, एक रन, उन्नीस रन, चार रन, तो रिसेंटली परफॉर्मेंस अच्छी बिल्कुल भी नहीं है। ओडीआई की बात करें उनतीस मैचों के अंदर छः सौ छियासी रन है और चौबीस का मात्र चौबीस दशमलव पाँच जीरो का इनका एवरेज है। हार्दिक पांड्या की बात करें तो रिसेंटली मैचों की बात करें सत्तर पर नॉट आउट है, सात रन है, पाँच रन एक विकेट है, चालीस रन तीन विकेट है। तो कह सकते हैं दो पारियां अच्छी आई है हार्दिक पांड्या के बल्ले से। हेड टू हेड की बात करें पाकिस्तान के खिलाफ हार्दिक पांड्या ने क्या किया है, चार मैचों के अंदर एक सौ बाईस रन है और पांच विकेट है हार्दिक पांड्या की पाकिस्तान के खिलाफ। वेन्यू की अगर हम बात करें दो मैचों के अंदर जीरो रन है और दो विकेट है। टोटल ओडीआई की बात करें सत्तर मैच हैं, सोलह सौ छियासठ रन है, प्लस तिहत्तर सेवेंटी थ्री विकेट है और हाईएस्ट ओडीआई के अंदर नाइन्टी टू रहा है हार्दिक पांड्या का। रविंद्र जडेजा की अगर हम बात करें तो रिसेंटली परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं है, आठ रन जीरो विकेट, दस रन जीरो विकेट, सोलह run तीन विकेट। हेड टू हेड की बात करें यानी कि पाकिस्तान के खिलाफ तीन मैच खेले हैं, पंद्रह रन है और तीन विकेट है। ओडीआई की बात करें एक सौ सतहत्तर मैचों के अंदर पच्चीस सौ साठ रन है और एक सौ चौरानवे विकेट है, हाईएस्ट एटी सेवन है हार्दिक पांड्या का। अक्षर पटेल की बात करें तो रिसेंटली परफॉर्मेंस जीरो विकेट, फिर दो विकेट, उन्नीस रन, दो विकेट और फिर सॉरी एक विकेट है। और वेन्यू की अगर हम बात करें दो मैचों में छः रन दो विकेट है। ओडीआई की बात करें तो बावन मैचों के अंदर चार सौ तेरह रन है, अट्ठावन विकेट है और चौंसठ का हाईएस्ट स्कोर है। कुलदीप यादव की अगर हम बात करें तो कुलदीप यादव दो विकेट, एक विकेट, चार विकेट, तीन विकेट, एक विकेट और हेड टू हेड पाँच मैचों के अंदर पाँच विकेट है और चार दशमलव जीरो सात का इकोनॉमी है। ओडीआई के अंदर चौरासी मैचों के अंदर एक सौ इकतालीस विकेट है और पाँच दशमलव एक सात का इकोनॉमी है। जसप्रीत बुमराह जो कि काफ़ी लंबे समय के बाद में वापसी की है, रिसेंटली परफॉर्मेंस की बात करें दो विकेट, छः विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट।
पाकिस्तान के खिलाफ पाँच मैच जसप्रीत बुमराह ने खेले हैं, चार विकेट है, चार दशमलव नौ सात का इकोनॉमी है। वेन्यू की बात करें दो मैचों के अंदर नौ विकेट है, तीन दशमलव पाँच का इकोनॉमी है। टोटल ओडीआई की अगर हम बात करें तो बहत्तर मैचों के अंदर एक सौ इक्कीस विकेट है और चार दशमलव छः चार का इकोनॉमी है। उसके बाद में मोहम्मद सिराज की अगर हम बात करें तो टोटल चौबीस मैचों के अंदर तिरालीस विकेट है, चार दशमलव सात नौ का इकोनॉमी है। रिसेंटली परफॉर्मेंस दो विकेट, जीरो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, चार विकेट, चार विकेट। ये भारतीय खिलाड़ियों का लेखा जोखा है। यहाँ पर जो हेड टू हेड आपको रिकॉर्ड दिखाए हैं, हेड टू हेड का मतलब ये है कि जब पाकिस्तान के खिलाफ भारत का मैच हुआ है तब खिलाड़ियों ने क्या कुछ किया है। अब चलिए बात करते हैं कि यहाँ पर ट्रंप खिलाड़ी कौन से रहेंगे, और जिन्होंने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। ट्रंप खिलाड़ियों की जहाँ तक बात है तो मैं बता दूं कि इमामुल हक आपका पहला ट्रंप खिलाड़ी रह सकता है, और उसके बाद में फ़खर जमान है, और उसके बाद में श्रेयस अय्यर अगर खेलता है तो इसका हम आगे देखते हैं कि अय्यर को अपनी टीम के अंदर रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए। फिर हमारी टीम के अंदर अक्षर पटेल है, एम नवाज़ है। गेंदबाजी के अंदर अगर हम बात करें कि कौन सा खिलाड़ी हमारे हमारे लिए ट्रंप प्लेयर की भूमिका निभा सकता है तो ये आप देख सकते हैं सात खिलाड़ी हैं, सात। और फिर हम एक यहाँ पर श्रेयस अय्यर को बाद में देखेंगे। तो ये हमारे पास सात खिलाड़ी हैं। इन सात खिलाड़ियों में से कोई चार खिलाड़ी हमें अपनी टीम के अंदर ज़रूर रखना होगा। अगर हम ग्रैंड लीग जीतना चाहते हैं, मान लीजिए हम दो करोड़ का प्राइज़ अगर जीतना चाहते हैं तो फिर इन सात खिलाड़ियों में से कोई चार खिलाड़ी अपनी टीम के अंदर हमें रखने होंगे। जैसे इमामुल हक है, फ़खर जमान है, इन दोनों में से किसी एक खिलाड़ी के साथ हमें जाना होगा। उसके बाद में एम नवाज़ है, अक्षर पटेल है। तो एम नवाज़ के साथ अगर हम जा रहे हैं तो पाकिस्तान के किसी बड़े ऑलराउंडर को ड्रॉप करना पड़ेगा। अक्षर पटेल के साथ अगर हम जा रहे हैं तो हार्दिक पांड्या को ड्रॉप करना पड़ेगा। उसके बाद में कुलदीप यादव को हम अपनी एक टीम के अंदर ज़रूर स्थान दे सकते हैं, क्योंकि ये खिलाड़ी दो से चार विकेट निकाल कर देने की क्षमता रखने वाला खिलाड़ी हैं। वहीं पर मोहम्मद सिराज भी बहुत अच्छा आपके लिए गेंदबाज साबित हो सकता है। उसके बाद एन शाह भी आपके लिए अच्छा गेंदबाज साबित हो सकता है। कुलदीप यादव और अक्षर पटेल ये दो खिलाड़ी हो गए। और अगर आप अक्षर के साथ जा रहे हैं तो फिर हार्दिक पांड्या को अपनी एक टीम से ड्रॉप कर सकते हैं। इस तरीके से आपको अपनी टीम के अंदर स्थान देना पड़ेगा। वहीं पर हम बात करेंगे, एक कंप्लीट टीम भी बनाकर देखेंगे, लेकिन उससे पहले अगर हम स्मॉल लीग की बात करें कि स्मॉल लीग की हमारी किस तरह से टीम रहेगी, तो ये आप देख सकते हैं कि हमारी स्मॉल लीग की VISION11 की टीम है। इस टीम के अंदर हमने कौन से खिलाड़ी लिए हैं, मोहम्मद रिजवान है, विराट कोहली है, बाबर आजम है, इमामुल हक है, उसके बाद शुभमन गिल है, एम नवाज़ है, शादाब खान है, रविंद्र जडेजा है, जसप्रीत बुमराह है, शाहीन शाह अफरीदी है और मोहम्मद शमी जो कि ये मैच खेलेगा नहीं। तो मोहम्मद शमी की जगह पर हमें सिराज या फिर कुलदीप यादव को रिप्लेस कर लेना है। कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर मैं बात करूं तो शादाब खान को मैंने यहाँ पर कैप्टन किया है और वाइस कैप्टन मैंने किया है विराट कोहली को। तो ये VISION11 स्मॉल लीग की कंप्लीट टीम रहने वाली है। इस टीम, ये फाइनल जो टीम है, बनी बनाई हुई टीम, ठीक इसी प्रकार से वो आपको अपने हमारे Telegram चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो उस टीम के साथ आपको सिर्फ और सिर्फ VISION11 के ऊपर खेलना है, क्योंकि वहाँ पर एंट्री कम है। और ग्रैंड लीग की अगर मैं बात करूँ तो ग्रैंड लीग आपको VISION11 के ऊपर ज़रूर खेलना है। इसकी वजह यह है क्योंकि वहाँ पर कंपटीशन बहुत कम है। अगर मान लीजिए कि आपके आठ खिलाड़ी भी बेस्ट परफॉर्मेंस करते हैं तो भी आप VISION11 के ऊपर पहले नंबर पर आ जाएंगे। इतना कम कंपटीशन है वहाँ पर। एक बार मेरे कहने से खेल कर देखिए, फिर आपको पता चलेगा कि कितना कम कंपटीशन है। चलिए हम यहाँ पर कंप्लीट टीम बनाकर देखते हैं। तो जैसे फ़खर जमान को हम अपनी टीम से ड्रॉप कर देते हैं, रोहित शर्मा के साथ चले जाते हैं और विराट कोहली के साथ चले जाते हैं। अगर मान लीजिए कि इमामुल हक के साथ हम जा रहे हैं तो फिर बड़े खिलाड़ी की हमें बलि देनी पड़ेगी पाकिस्तान की तरफ से। तो जैसे बाबर आजम को हम ड्रॉप कर सकते हैं और एक जो ट्रंप खिलाड़ी है, दो ट्रंप खिलाड़ी जैसे श्रेयस अय्यर और इफ्तिखार अहमद, ये दो ट्रंप खिलाड़ी ये भी आपके लिए अच्छा साबित हो सकते हैं। रिजवान को अपनी टीम के अंदर ले लेते हैं, उसके बाद में शादाब खान और रविंद्र जडेजा को अपनी टीम के अंदर हम ले लेते हैं। फिर हम यहाँ से क्या करेंगे कि सिराज को ड्रॉप करके और जसप्रीत बुमराह के साथ चले जाएंगे और एन शाह को ड्रॉप करके शाहीन शाह अफरीदी या हैरिस रऊफ के साथ जा सकते हैं या फिर एन शाह के साथ भी हम जा सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि जो बड़े खिलाड़ी हैं उन बड़े खिलाड़ियों में से हमें चार खिलाड़ी ड्रॉप करके उनकी जगह पर छोटे चार खिलाड़ी अपनी टीम के अंदर हमें रखने होंगे, तभी हम ग्रैंड लीग के अंदर कुछ न कुछ हासिल करेंगे। नहीं तो जो हमने लगाया है वो हमें मिल जाएगा, लेकिन जो हम जीतना चाहते हैं वो हम नहीं जीत पाएंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो भारत की तरफ से रोहित शर्मा को आप एज ए कैप्टन रख सकते हैं। रोहित को अगर आप कैप्टन कर रहे हैं तो इमामुल हक को वाइस कैप्टन कर सकते हैं या फिर एमडी रिजवान को आप वाइस कैप्टन कर सकते हैं। गेंदबाजी के अंदर रविंद्र जडेजा या फिर अक्षर पटेल को आप वाइस कैप्टन कर सकते हैं या फिर कुलदीप यादव को वाइस कैप्टन कर सकते हैं। दूसरी ओर से अगर हम बात करें तो जैसे शादाब खान को हम यहाँ से कैप्टन कर सकते हैं, एमडी रिजवान को वाइस कैप्टन कर सकते हैं और इसके साथ फिर हम गेंदबाजी के अंदर एन शाह को वाइस कैप्टन कर सकते हैं या फिर यहाँ से हम रविंद्र जडेजा को इसके साथ वाइस कैप्टन कर सकते हैं। इस तरीके से कैप्टन और वाइस कैप्टन का कॉम्बिनेशन रहने वाला है। इस मैच के अंदर ये गलती मत कीजिएगा कि एक तरफ से आपने रोहित शर्मा को कैप्टन कर दिया और दूसरी तरफ से आपने विराट कोहली को वाइस कैप्टन कर दिया। इस तरीके से आपको कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं करना है। जैसे रिजवान को आपने कैप्टन कर दिया, इमामुल हक को वाइस कैप्टन कर दिया, ये भी गलती बिल्कुल मत कीजिएगा। और तीसरी गलती, जैसे मान लीजिए कि आप यहाँ पर विराट कोहली को कैप्टन कर रहे हैं और शादाब खान को वाइस कैप्टन कर दिया, ये गलती मत कीजिएगा।
मतलब आपको कैप्टन वाइस कैप्टन इस तरीके से बनाना है जिनका तालमेल अच्छा रहे, ठीक है। एक एक टीम से आप बल्लेबाज को कैप्टन कर रहे हैं और वहीं पर दूसरी ओर से सामने वाली टीम के गेंदबाज को आप वाइस कैप्टन नहीं कर सकते। विराट कोहली को अगर आप कैप्टन कर रहे हैं तो इसके साथ इमामुल हक को वाइस कैप्टन कर सकते हैं, फिर आप रोहित शर्मा को ड्रॉप कर सकते हैं। और विराट कोहली के साथ आप अक्षर पटेल को भी वाइस कैप्टन कर सकते हैं, कुलदीप यादव को भी वाइस कैप्टन कर सकते हैं। इस तरीके से इस मैच के अंदर कैप्टन और वाइस कैप्टन आपको करना पड़ेगा और काफ़ी अच्छा मैच है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस मैच के अंदर ग्रैंड लीग का प्राइस तो दो करोड़ रुपए है नो डाउट, लेकिन यहाँ पर जीतने के लिए एक करोड़ छत्तीस लाख पाँच हज़ार चार सौ इकतालीस लोगों को हराना पड़ेगा, तब जाकर आपकी टीम यहाँ पर पहले नंबर पर आएगी। तो आपको एक छोटा सा काम करना है कि जो भी चार या पांच टीम आप dream11 की ग्रैंड लीग में लगा रहे हैं, सेम टीम को कॉपी करके और VISION11 की ग्रैंड लीग के अंदर जरूर लगाइएगा। अगर आपके ग्यारह खिलाड़ी बेस्ट परफॉर्मेंस कर गए तो आप dream11 पर पहले नंबर पर आ जाएंगे। अगर एक दो खिलाड़ी की वजह से मिस हुए तो आप VISION11 पर पहले नंबर पर आ जाएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि आप करोड़ों जीतना चाहते हैं, अच्छी बात है, लेकिन करोड़ों के चलते जो आपके पास अपने आप लाखों रुपए चल कर आ रहे हैं, आप उन पैसों को मत गवाइए। और इस मैच से अच्छा मैच आपके लिए नहीं है कोई भी ग्रैंड लीग जीतने के लिए, ठीक है। तो VISION11 के ऊपर ग्रैंड लीग आप में से ही कोई एक सदस्य जीतेगा, इस बात की मैं एक सौ एक परसेंट आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, ठीक है। तो ये थी छोटी सी जानकारी, उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। Thank you very much.